आज मैं इस वीडियो में आपको डिटेल में दिखाने वाला हूं कि किस प्रकार हम एक इमेज को pdf में कन्वर्ट कर सकते हैं। कई बार हमारे सामने इस तरह की कंडीशंस आ जाती हैं कि हाई एमबी की इमेज होने के कारण वो ईमेल नहीं हो पाती है। कई बार हमें अपने पूरे ओकेज़न को कैप्चर करके उसको pdf फॉर्म में कन्वर्ट करना होता है, तो ऐसे केस में हमें कई मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। तो आप मेरे वीडियो के अंत तक बने रहिए। मैं हूं सुरेश और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel SKN Edu Tech। तो चलिए शुरू करते हैं।
के लिए
हमें अपने फ़ोन से प्ले स्टोर को ओपन करना पड़ेगा। जैसे ही हम प्ले स्टोर को ओपन करेंगे उसकी सर्च बार में टाइप करेंगे Cam scanner. जैसे ही Cam scanner टाइप करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। जैसे कि मैंने इस ऐप को पहले से ही अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लिया है, आपने इसको अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल के समय आपसे ये कुछ परमिशन मांगेगा, आपने सभी परमिशंस को अलो कर देना है। उसके बाद हम अपने फ़ोन की मेन स्क्रीन पे आ जाते हैं। अब हम अपने फ़ोन की गैलरी में चलेंगे। जैसे हमने गैलरी को ओपन कर लिया, जहां से हम किसी भी इमेज को सेलेक्ट कर लेते हैं जिसको हम pdf में कन्वर्ट करना चाहते हैं। ऊपर टॉप एक शेयर का ऑप्शन है, उसको क्लिक करेंगे तो हमारे सामने ऑप्शंस आ जाएंगे। हमने इसको Cam scanner पे शेयर कर देना है। के सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं कि हमारी जो इमेज है वो पूरी अभी सेलेक्ट नहीं हुई है। तो ऐसे केस में हमें सबसे नीचे एक ऑप्शन दिख रहा होगा ऑल का, उसके ऊपर क्लिक करेंगे तो हमारी इमेज पूरी सेलेक्ट हो जाएगी। उसके बाद हमें नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। तो उसके बाद कुछ इफ़ेक्ट्स हैं, अगर हम अपनी इमेज में कुछ इफ़ेक्ट्स डालना चाहते हैं तो हम जहां से किसी इफ़ेक्ट्स को डाल सकते हैं। जैसे कि मैं थर्ड ऑप्शन को क्लिक करके इसके अंदर एक इफ़ेक्ट डालता हूं तो ये इमेज मेरी pdf में इस तरह से दिखेगी। उसके बाद मैं सेव बटन पे क्लिक कर देता हूं तो जो मेरी इमेज है ये एक pdf फॉर्म में रेडी हो गई है। को टॉप पे pdf लिखा हुआ मिल जाएगा, आपने उसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे ये आपका जो इमेज है वो pdf में कन्वर्ट हो चुका है। जहां से आपने टॉप पे आपको एक ग्रीन कलर का शेयर ऑप्शन दिख रहा होगा, इसके ऊपर क्लिक करके आप किसी को भी इसको शेयर कर सकते हो। जैसे मैं इसको व्हाट्सएप पे शेयर करके आपको बताता हूँ। मैंने व्हाट्सएप को क्लिक कर लिया, व्हाट्सएप को ओपन करके किसी कॉन्टैक्ट को सिलेक्ट करके उसको ये pdf सेंड कर सकता हूँ। अब आप देख लो कि उसको जो ये इमेज गई है जो एक pdf फॉर्म में सेंड हुई है। अब मैं अपने फ़ोन की मेन स्क्रीन पे आ जाता हूँ। मेन स्क्रीन पे आने के बाद अब मैं आपको बताऊंगा कि अगर हमें मल्टीपल फ़ोटो को सिलेक्ट करके उनकी एक ही pdf फाइल बनानी हो तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ता है। मैं अपने फ़ोन से अपनी गैलरी को ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद मैं तीन चार इमेजेस को सिलेक्ट कर लेता हूँ। जैसे आपके सामने मैंने चार इमेजेस को सिलेक्ट कर लिया है। फिर से वही प्रोसेस, मैं शेयर बटन पर क्लिक करूँगा। शेयर बटन पर क्लिक करने के बाद मैं अपने फ़ोन में से Cam scanner पे शेयर कर दूंगा। जैसे मैं Cam scanner पे शेयर करूंगा आपके सामने इस तरह का एक इंटरफेस आएगा।
आपने सभी इमेजेस को एक एक करके ओपन करके पहले देख लेना कि ये मार्जिन इनका पूरी तरह से सेलेक्ट हुआ है कि नहीं हुआ है। जैसे ये इमेज पूरी सही आई है, मैं नेक्स्ट करता हूँ तो ये इमेज भी बिल्कुल सही आई है, आगे करता हूँ ये भी सही है, उसके आगे वाली देखता हूँ ये पूरी इमेज नहीं आई है। ये सबसे पहले आपने टॉप पे देखना है, क्रॉप का ऑप्शन दिख रहा होगा, आपने क्रॉप बटन को क्लिक कर देना है। क्रॉप पे क्लिक करने के बाद अब जितना एरिया हमारा सिलेक्ट हुआ था वो हमें दिख रहा है, तो नीचे हमें ऑल पे क्लिक करना है जिससे हमारा पूरा पेज सिलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद हमें नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है, तो उसके बाद हमें इस पेज को सेव कर लेना है। जैसे हम इस पेज को सेव कर लेंगे उसके बाद हमें बैक आ जाना है। बैक आने के बाद चारों पेज हमें सामने दिख रहे हैं, लेकिन इनमें भी एक प्रॉब्लम आ रही है, इनकी जो सॉर्टिंग है वो सही नहीं है। आप देख सकते हैं कि जो पेज नंबर फोर है वो टॉप पे है, उसके बाद फाइव है, फिर उसके बाद सेवन आ गया है, उसके बाद सिक्स है। तो हमें सॉर्टिंग सही करने के लिए क्या करना पड़ता है, जिस इमेज को हम लाना चाहते हैं अपनी सही प्लेस पे, तो उसको लॉन्ग प्रेस कर लेना है हमें। लॉन्ग प्रेस करने के बाद अपने थंब या फिंगर से उसको ड्रैग करके दूसरी इमेज के ऊपर जिसकी जगह पे हमने उसको रखना है उसके ऊपर जाके उसको रख देना है। तो अब क्या होगा, हमारी जो इमेजेस हैं वो क्या हो गई हैं, अपनी अपनी जगह पे सीक्वेंस पे आ गई हैं। सीक्वेंस में आने के बाद ऊपर आपको टॉप पे एक ऑप्शन दिख रहा होगा pdf, तो आपने उसके ऊपर क्लिक करना है। अब जो हमारे डॉक्यूमेंट्स जो हैं, ये चारों के चारों डॉक्यूमेंट जो थे, हमारी इमेजेस थी, वो एक डॉक्यूमेंट में कन्वर्ट हो चुके हैं। यहाँ से हमें शेयर के ऑप्शन पे क्लिक करना है, जहाँ से हम ईमेल, जीमेल जहाँ की व्हाट्सएप कर सकते हैं। जैसे कि मैं आपके सामने व्हाट्सएप को क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद मैं किसी कॉन्टैक्ट को सिलेक्ट करके उसको ये pdf फाइल सेंड कर देता हूँ। जैसे कि आप देख सकते हैं, जो मैंने पहले इस कॉन्टैक्ट को सेंड की थी वो भी pdf थी, उसे ओपन करके मैं आपको दिखा सकता हूँ कि वो pdf फॉर्मेट में ओपन हो रही है। तो इस तरह से हम किसी भी इमेज को pdf में कन्वर्ट कर सकते हैं। अब मैं आपको बताऊंगा कि जो pdf हमने ये कन्वर्ट की हुई है, ये हमारे फ़ोन की फाइल मैनेजर में कहाँ जाके सेव होती हैं। मैं अपने फ़ोन से अपने फाइल मैनेजर को ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद मैं उसकी इंटरनल स्टोरेज में जाता हूं तो वहां पे मुझे एक फोल्डर बना हुआ मिलेगा जिसका नाम होगा Cam scanner. मैं ढूंढता हूं जहां पे Cam scanner, हाँ जी ये Cam scanner मुझे मिल गया। तो देखिए आपके सामने ये दोनों फाइल्स वो हैं जो मैंने इमेजेस को कन्वर्ट करके pdf में कन्वर्ट किया है। पहली वो है जो मैंने एक पेज किया था और दूसरी वो है जो कंबाइन। मैं दूसरी आपको pdf ओपन करके बताता हूँ कि ये, हाँ जी, ओपन होने के बाद आप देख पा रहे हैं कि ये पूरी pdf में कन्वर्ट हो चुकी है। इस तरह से हम किसी भी JPG इमेज को हम pdf में बड़ी आसानी से कन्वर्ट कर सकते हैं और अपने इस इंफॉर्मेशन को किसी हायर अथॉरिटी को भी सेंड कर सकते हैं। अपने स्कूल के बच्चों को अगर हमें काम देना है तो सीक्वेंस वाइज हम उनके फ़ोटो खींच के उनको पूरी तरह से सॉर्टिंग करके अलग अलग फ़ोटो भेजने के बजाय हम उनको एक एक डॉक्यूमेंट सेंड कर देंगे जिससे बच्चा प्रॉपरली पढ़ सकेगा। मैंने इस ऐप का लिंक अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहां से क्लिक करके भी डाउनलोड कर सकते हैं। आशा करता हूं मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलिए। Thank you for watching.